हेलो दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ डिनर के लिए कच्चे अंडे की सब्ज़ी और मिल्क पराठे, जो बहुत जल्दी बन जाएंगे और बिल्कुल अलग तरीके से, आसान तरीके से आज मैं बता रही हूँ आपको अंडा की सब्ज़ी और मिल्क पराठे बनाने का तरीका। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। अंडे की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने लिए हैं कच्चे अंडे चार, फ्रेश अंडे हैं हमारे। कच्चे अंडे को चेक करने के लिए हम पहले एक बाउल में पानी लेंगे और उसमें अपने अंडे डाल देंगे। तीन चार मिनट के लिए अंडे को डाल देंगे। अगर हमारे अंडे फ्रेश हैं तो वो नीचे जाके पेंदी में बैठ जाएंगे, अगर वो ख़राब हैं तो ऊपर आ जाएंगे। देखो हमारे अंडे बिल्कुल सही हैं, ऊपर नहीं आए हैं। अब हम अंडे को पानी से निकाल करके फोड़ लेंगे। फोड़ करके अलग-अलग कटोरी में रखते जाएंगे, क्योंकि हम अलग तरीके से आज हम अंडे की सब्ज़ी बना रहे हैं। अब आपको कच्चे अंडे के आमलेट भर खाना नहीं है, ऐसे आप सब्ज़ी भी बना सकते हैं। अब हम सब्ज़ी बनाने के लिए कढ़ाई रखी है, उसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल लिया है। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद जीरा, प्याज और लहसुन अदरक को ग्रेट करके डाल देंगे और हरी मिर्ची डाल देंगे। सबको एक साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब हमारी प्याज गोल्डन हो जाएगी उसके बाद हम मसाले डालेंगे, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। एक दो मिनट तक तेल में अच्छे से मसाले को पका लेंगे। जब एक मिनट हो जाएगा उसके बाद हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। हमने दो टमाटर लिए थे जो पीस करके रख लिए हैं। अब एक चम्मच नमक डाल देंगे, या फिर आप नमक अपने स्वाद अनुसार डालें। पाँच मिनट तक हम ग्रेवी को अच्छे से पका लेंगे और बीच-बीच में चलाते जाएंगे। गैस को हम मीडियम ही रखेंगे जिससे हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। अब हम एक गिलास पानी डाल देंगे, जितनी हमें ग्रेवी बनाना है उतना पानी डाल देंगे और ग्रेवी को अच्छे से उबाल लेंगे।
एक छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। जब हमारी ग्रेवी में उबाल आ जाएगी, उसके बाद हम अंडे डाल देंगे जो फोड़ करके रखे थे। ऐसे अंडे की सब्ज़ी आप एक बार ज़रूर बनाइए। ये बिल्कुल नए तरीके से आज मैं बना रही हूँ अंडे की सब्ज़ी और बहुत टेस्टी बनती है। इसे आप पूड़ी पराठा या रोटी किसी के भी साथ, चावल के भी साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। अब इसे हम पाँच मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। उबाले हुए अंडे की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार खाई होगी, एक बार कच्चे अंडे की सब्ज़ी ज़रूर बनाइए। हमारी सब्ज़ी बन गई। अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप इसे डिनर के लिए एक बार ज़रूर बनाइए। हमने बटर से गार्निश किया है, धनिया पत्ती। हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। अब हम पराठे बना लेंगे। पराठे बनाने के लिए हम गर्म दूध लिया है और उसमें एक चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी को अच्छे से घोल देंगे दूध में। हमने आटा लिया है, जिस आटा से रोटी बनाते हैं उसी आटा से आज हम पराठे बना रहे हैं। एक अंडा लिया है, फोड़ करके रख लिया था। इससे पराठे अच्छे खुशखुशे बनते हैं। और एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, एक चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे और गर्म दूध डाल करके आटा गूंथ लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और आटा बनाते जाएंगे। जब हमारा आटा गूंथ जाएगा उसके बाद हम इसे आधा घंटा के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे हमारा आटा अच्छे से फूल जाए। अब आधा घंटा हो गए हैं। अब हम इसकी लोई काट लेंगे और इसके पराठे बेल लेंगे। इसे हम पराठे बेल बेल करके रखते जाएंगे थाली में और तवा गरम होने के लिए रख देंगे। हम लोहे के तवा में बना रहे हैं पराठे आज।
पलट करके सेंक लेंगे दोनों साइड। और घी को हमने पिघला लिया है, गरम कर लिया है। एक चम्मच घी डाल देंगे, अच्छे से सेंक लेंगे दोनों साइड। हमारे पराठे भी बन गए और सब्जी भी बन गई। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।